उधर आज बीजेपी के तमाम नेताओं ने अलग अलग राज्यों से राज्यसभा के लिए पर्चा भरा। कांग्रेस से बीजेपी में आए अशोक चव्हाण ने महाराष्ट्र से नामांकन किया, जिनसे बातचीत की है हमारे संवाददाता साहिल जोशी ने।
अशोक जी, क्या कारण रहा कि आपने यह पार्टी छोड़ी? आप आप खुद इस पार्टी में कई सालों से हैं, दो बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं, आपके पिता महाराष्ट्र को मुख्यमंत्री के तौर पर रिप्रेजेंट कर चुके हैं, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी की कैबिनेट में, पीवी नरसिंह राव की कैबिनेट में महाराष्ट्र को रिप्रेजेंट वहां पर कर चुके हैं। उसके बावजूद भी आज आप कह रहे हैं कि इस पार्टी में मन नहीं लगता, क्या कारण है?
देखिए, कोई भी व्यक्ति जब राज, सामाजिक राजकीय क्षेत्र में जब काम करता है तो पार्टी का पॉलिटिकल फ्यूचर से साथ उस व्यक्ति का भी पॉलिटिकल फ्यूचर जुड़ा हुआ है। हम लोगों ने कई बार चुनाव जीते हैं, कई बार चुनाव हारे हैं। 40 साल की, 45 साल की राजनीति में कई अप्स एंड डाउन्स हमने देखे हैं। उससे हमें कोई सुख दुख नहीं है, क्योंकि ये राजनीति में होता रहता है, पब्लिक ओपिनियन चलते रहती है। 1975 में जब इमरजेंसी के बाद कांग्रेस हार गई थी, राज्य में मेरे पिताजी राज्य के मुख्यमंत्री थे। आज भी ये, ये सब दौरान में कांग्रेस की कई सीटें स्टेट पूरे देश में कम हो गई, सब इश्यूज थे। उसके बाद में जब मैं मुख्यमंत्री था, बयासी सीट मैंने राज्य में चुनकर लाई थी और सबसे ज्यादा सीटें एनसीपी से भी ज्यादा सीटें मैंने यहाँ पर चुनवा के लाई थी, लोकसभा की सीटें भी चुनवा के लाई थी। तो उसमें राजनीति में अप्स एंड डाउन्स होते रहते हैं। लड़ाई करोगे तो जीतोगे या हारोगे, तो लड़ाई करोगे ही नहीं तो हारना ही है। आज की स्थिति मौजूदा ऐसी है, महाराष्ट्र में कांग्रेस लड़ाई की तैयारी में है या नहीं है, ये संकोच और संदेह का वातावरण आज बना हुआ है, क्योंकि कहीं तैयारी नजर नहीं आ रही है। चुनाव पंद्रह दिन पे आ गए, साल डेढ़ साल से इस बात पे लगातार बहस हो रही है, बातें हो रही है, पर फील्ड पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। कुछ करने की इच्छा शक्ति होनी चाहिए, वो कोई दिखाई नहीं दे रहा है। इनिशिएटिव लीडरशिप जो होनी चाहिए वो कोई दिखाई नहीं दे रही है। सेंट्रल लीडरशिप को गुमराह किया जा रहा है, कुछ बता बता दिया जा रहा है, तो नथिंग इज हैपनिंग। जब कुछ होता नहीं है तो हारना तो फिर पक्का है। तो हारने से बेहतर तो आप एक तो इम्प्रूव करो, चेंजेस करो, कुछ काम करके कुछ आप कम से कम लोगों की एक्सपेक्टेशंस के अनुसार आप मैदान में उतरोगे तो जीत पाओगे ना।